प्राइगी अच्छतिस गड़ के हर किसान का कर्जा माफ होगा कर दूसरी बात अभी मैंने खत्म नहीं किया देखिए मोदी जी 15-20 लोगों के लिए लिस्ट बनाते हैं सबकुछ उनके लिए आज मैं भी दो तीन चीज़ों दो चीन चीज़े किसान को कहना चाहता हूं पहला काम आपका कर्जा माफ ठीक है दूसरा काम दान की MSP धान का आपको 2500 रुपए मिलेगा तीसरी बात तीसरी बात यह जो पंद्रा क्विंटल का लिमिट है इस पंद्रा क्विंटल के लिमिट को हम खतम कर देंगे चोथी बात बीजेपी की सरकार ने किसानों का बोनस खतम किया तो जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आईगी हम आपको किसानों को बोनस देने का काम शुरू कर देंगे और बीजेपी ने जो आपसे वाइदे किये और जो तोड़े मैं उनकी भी मदद करना चाहता हूं उन्होंने आपसे वाइदा किया था कि वह आपको बोनस देंगे दो साल उन्होंने आपको बोनस नहीं दिया तो पिछले दो साल का भी बोनस कॉंग्रेस पार्टी की सरकार 36 गड़ के किसानों को दे देगी लेओ और हर डिस्ट्रिक्ट में हर ब्लॉक में हर डिस्ट्रिक्ट में हर ब्लॉक में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आपके खेट के बिलुकुल पास फूड प्रोसेसिंग का कारखाना लगा देगी चछतिस गड़ का किसान सीदा जाकर कार खाने में अपना माल बेचेगा और उसको सही दाम मिलेगा और उस कार खाने में 36 गड़ के किसान के बच्चों को रोजगार मिले के आखरी बात रोजगार की देश के सामने दो समस्यां है पहली समस्या किसान दूसरी समस्या युवाओं को रोजगार चाइना की सरकार 24 गंटे में 50,000 युवाओं को रोजगार देती है नरेंद्र मोधी की सरकार उसी 24 गंटे में पूरे हिंदुस्तान में सिरफ 450 युवाओं को रोजगार दे पाती है उन्होंने मेकेन इंडिया की बात की स्टार्ट अप इंडिया की बात की बुलेट ट्रेन की बात की पता नहीं क्या क्या बोल दिया मकर सचाई है 20 साल से सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में नरेंद्र मोधी जी के अंडर है तो हमारा चीफ मिनिस्टर यहां आएगा रोजगार के लिए वो दो तीन चीज़ें करेगा सबसे पहले मैंने आपको बताया हर डिस्ट्रिक्ट में फूड प्रोसेसिंग प्लांट लगाएगा और खेत को शेहर की एकॉनोमी से जोड़ेगा दूसरा काम 24 गंटे में से 18 गंटे वो युवाओं को रोजगार देने में लगाएगा साथ हजार टीचर के पोस्ट खाली है सरकारी तेरह हजार लेक्चर के पोस्ट खाली है दो हजार स्कूल ऐसे हैं जिनमें सिर्फ एक टीचर है और तीन हजार आधिवासी स्कूल बंद हो गए हैं यह जो पोस्ट से सरकारी पोस्ट हैं इनको भरने का काम कॉंग्रेस पार्टी का चीफ मिनिस्टर शुरू करेगा और जल्दी से जल्दी इन पोस्ट को बढ़ देंगे और पूरा का पूरा फाइदा आउट्सॉर्ट के अपने लोगों को दे देंगे बीजेपी के संगठन को ले देंगे देंगे यह आउट्सॉर्सिंग कॉंग्रेस पार्टी बंद कर देखें अब और जो आपका है देखिये आज 36 घड़ में आप शिक्षा चाहते हो तो आपको प्राइवेट कॉलज में जाना है बच्चों को प्राइवेट कॉलेज में जाना पड़ता है दस पंद्रा लाग रुपे पहले दो फिर एंजिनियर बनो डॉक्टर बनो लोयर बनो कोई कि बिमार होता है वही काहनी सारे के सारे अस्पाताल प्राइबेट है एक देपिन की जरुरुत कि पर और हजार रुपए इलाज की जरुरुत ऑपरेशन लाखों रुपए निकालो कि कॉंग्रेस पार्टी आएगी तो टॉप कॉलिटी के सरकारी हस्पताल और टॉप कॉलिटी के सरकारी युनिवर्सिटी और कॉलिजेज हम खोलेंगे और इस इन में इन में आपको कम से कम पैसे देकर अपने बच्चों की शिक्षा और अपना स्वास्त मिलेगा है यह करना मुश्किल नहीं है कि सीदी सी बात है या आप अंबानी को 30,000 करोड रुपए दो या फिर आप 37 गड़ के जनता को स्कूल और कॉलिज दो कि चुनना पड़ेगा है व कि मोदी जी ब्रश्टा चार की बात क्यूं नहीं करते मैं आपको बताता हूं कि क बोलनी पाएंगे स्टेज से आद नरेंद्र मोदी यह दिए बोल सकता है कि व्रश्टा चार के खिलाब में कड़ा हूं कि मैं आपको बताता हूं क्यों कि यूपीए की सरकार थी कि वायू से ना को 126 हवाई जहादों की जरूरत कि एर फॉर्स ने पूरी रिसर्च की अलग-अलग कंपनियों सी बात की और एर फॉर्स ने बोला कि हमें 126 हवाई जहाद करता चाहिए फ्रांस के हवाय जहाद चाहिए राफएल नाम है कि हमें यह जर्ट हो यूपीय सरकार ने कहा कि अब आपने हवाई जहाद चुना है मगर हमारी शर्त है कि हिंदुस्तान इरौ नॉनाटिकल लेमिटेज सरकारी कंपनी जहाद को बनाएगी हवाई जहाज का दाम 526 करोड़ रुपए प्रती हवाई जहाज यूपिया की सरकार गई मोधी जी आए पहला काम उनका फ्रांस गए किसके साथ अनिल अंबानी के साथ पता लगा लो नरेंद्र मोधी के डेलेगेशन में अनिल अंबानी बैठा हुआ दोनों एक साथ फ्रांस हवाई जहाज के बजाए 36 हवाई जहाज खरीदे और जो हवाई जहाज 526 करोड़ का था उसे नरेंद्र मोधी जी ने सोला सो करोड़ रुपए में खरीदा भाई और बहनों नरेंद्र मोधी जी ने सरकारी कंपनी से डील चीनी हिंदुस्तान एरो नॉटिकल लिमिटेट सत्तर साल से हवाई जहाज बना रही है कारगिल में जो बं गिराए थे पाकिस्तान के उपर पाकिस्तानी सेना के उपर हिंदुस्तान एरो नॉटिकल लिमिटेट के हवाई जहाज न गिराए एक रुपिया करदा नहीं है उन पर उल्टा वो सरकार को पैसा देते हैं तीन अजार करोड रुपए उन्होंने अने लंबानी ने जिंदगी में एक हवाई जाजनी बनाया गई पैस्तालेस हजार करोड रुपए का करदा है सरकारी बैंक से पैसा लिया उसने आ भाई और बैनों कॉंट्राइक मिलने कि दस दिन पहले सास्थ दिन पहले आने लंबानी ने कंपनी खोली आ जिसको इसको कंट्राक मिला अगई एरफॉर्स से नहीं पूछा को डिफेंस्स मिनिस्टर से नहीं पूछा नेंद्र मोधी ने स्वयम यह निरन लिया इसलिए नरेंद्र मोदी आज अपने भाशन में भ्रश्टाचार की बात नहीं कर सकता है चोकीदार और इसलिए अब वो ना रोजगार की बात करते हैं ना भ्रश्टाचार की बात करते हैं ना किसानों की बात करते हैं यह यह सचाई है एक भी भाशन में आरह सके राश्च्रपती ने कि अपूर रावल गान्दी ने नहीं कहा एक मिन फ्राइद फ्राइड फेल जाओ किर या राश्क्रपती ने कहा पत्रकार ने उनंसे पूछा तहां कि देखो अनिल अम्बानी को यह हवाई जहाज को कॉंट्रेक्ट आपने क्यूं दिया फ्रांस का राष्ट्रपती कहता है हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने हमें बताया कि अगर फ्रांस की कंपनी को कॉंट्रेक्ट चाहिए तो अनिल अम्बानी को देना ही पड़ेगा मतलब फ्रांस का राष्ट्रपती पत्रकारों को कह रहा है खुल के कह रहा है कि हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री चोर है मगर हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री एक शब नहीं कह रहा है ब्रस्टाचार के बारे में अब बोलता ही नहीं है राफाइल के बारे में एक शब नहीं कहता अन्य लंबानी के बारे में एक शब नहीं कहता क्योंकि चौकीदार अच्छा अब चोकिदार से 36 गड़ चलते हैं चिट फंड की बात करते हैं पांच हजार क्रोर रुपए जनता का पैसा चिट फंड में बरबात हुआ अलग-अलग कंपनिया आई रमिन सिंग जी के मित्र इन्होंने कंपनी खोली आपने उसमें अपना पैसा डाला और फिर कंपनी वाले भाग गए और आपका जबरदस्ट नुकसान हुआ आपको पैसा वापस नहीं मिला इन्क्वाइरी हुई कोई जेल गया किसी को सजा मिली नान गोटाला पीडियेश गोटाला 36,000 करोर रुपए 36 गड़ से चोरी किये जाते हैं कि डायरी पाई जाती है डायरी में साफ लिखका है कि सीम मैडम को पैसा गया ये सीम मैडम कौन है मैं रमान सिंग जी से पूछना चाहता हूं ये सीम मैडम कौन है जिनका नाम डायरी में आया डायरी में डायरी में डाक्टर साहब को पैसा दिया यह डॉक्टर साहब कौन है तो सच्चाई है कि चाहिए वह सच्चित प्रचतिसगड़ हो रमंद सिंग जी हो या नरेंद्र मोदी हो कि खुल के भरष्टाचार करते हैं कि चाहिए वह राफाइल हो नान गोटाला हो चिट फंड हो अच्छा पाकिस्तान का प्रधानमंत्री पाकिस्तान का प्रधानमंत्री जेल चला गया पाकिस्तान में नवाज शरीफ को जेल में डाला कि उसका नाम पैनवा पेपर्स में आ गया कि और चत्रेशममे जीफ मिनिस्टर का बेटा बेटे का नाम पैनमा पेपर्स में आता है को कोई कारवाई नियुक ll कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आईगी कारवाई होगी चाहिए वो दिल्ली में हो या 36 गण में जिसने बरश्टा चार किया है उसको हम पकड़ के अंदर कर देंगे कोई नहीं बचने वाला है अब चुनाव का समय है कॉंग्रेस पार्टी के यहां करेकरता खड़े हैं आप हमारी रीड की हड़ी हो आप विचार धारा के लिए लड़ते हो और मैं आपसे दो तीन और अपारशूट से किसी को टिकेट नहीं मिलेगा और मैंने वह वायदा पूरा किया अच्छा-थीसगर्द कार्यकरता की बात सुनकर कांग्रेस पार्टी के नेताओं की बात सुनकर हमने टिकेट दिये हैं और हमारे प्रेस की मित्र कहते हैं कि इस बार कॉंग्रेस पार्टी ने जबरदस्त अच्छी तरीके से टिकेट दिये हैं तो अब आप सब को एक साथ मिलके लड़ना है आपकी सरकार आने वाली है किसानों की मजदूरों की गरीब जनता की सरकार होगी मगर Congress Party के कार्यकरता की भी सरकार होगी और गरीबों के लिए और Congress के कार्यकरताओं के लिए हमारे Chief Minister, मंत्रियों, MLA और MP के दर्वाजे खुले मिलेंगे और जो जनता चाहेगी मोदी जी जहां भी जाते हैं कहते हैं मन की बात करते हैं आपसे मन की बात, जहां भी जाएंगे मन की बात हम आपसे अपनी मन की बात नहीं करना चाहते हैं हम आपकी मन की बात सुनकर काम करना चाहते हैं आप हमें बताओ चाहे वो किसान हो, छोटा दुकानदार हो दलित आदिवासी, मजदूर, युवा, महिलाएं जो भी आप हमसे चाहते हो आप हमें बताओ हम सुनकर आपके लिए कान करेंगे ये मैं आपको कहना चाहता हूँ मैं आपसे ये कहता हूँ कि जो आपने स्टेज से सुन लिया चाहे वो किसान का कर्जा माफ हो, चाहे वो फूर प्रोसेसिंग प्लांट की बाद हो और वो पूरी हो जाएगी यह मैं आपको गैरंटी दे के जा रहा हूँ अच्छा ठीक है आप आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिंद किसान के कर्जा माप बिजली बीलहाप औरू भटी साफ बहुत अभार बेक्त करेंबर नावाज भाहि लामंत्रित करा था आया हम सब लाभार बेक्त करें मातब हम लेस्वरी के पवित्र प्रांगन डोंगरगड में आयजित चुनावी रेली में हमर भी चुपस्तित हमर रास्ती अध्यक छादर्णी राहुल गांधी जी के धन्यवाद करतन आभार मानथन किसान मन के करजा माफी से लेके हमर बेरोजगारी दूर करेके समर्थन मुल्य के धान खरी दी बोनस के बाद अव हमर रोजगार नौकरी के बाद सब करी सोकर लिए हम उकर आभारी हन आभार मानथन गुरु बालदास जी के जे मंच में हैं आभार मानथन अधर्णी पी एल पुनिया जी के जिकर प्रभार में आये के बाद 36 गड़ में कांग्रेस में काफी जा गुरूपताईस आभारी हन हम अपन प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक भूपेज बगेल जी के जैन पांस साल ले लगातार रमन सिंग से लड़ा थे विधान सभा के अंदर लड़े के लिए हम अभार मानथन अधरनी टीस सिंदेव जी के अवंत में आप सब के अभार मानथ अपन बात समात करत हूं धन्यमाज जाए हिंज जाए चतितित गड़ू के अभार मानथ हम अपना हो झाल